प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का। हम लोग पढ़ रहे हैं B.Sc की ऑप्टिक्स और इसमें हम लेंस के डिफेक्ट्स स्टडी कर रहे हैं। पिछले लेक्चर्स में हमने क्रोमेटिक और मोनोक्रोमेटिक एब्रीशंस की बात की थी और एक हमने कोमा या कोमेटिक एब्रीशंस के बारे में पढ़ा था। आज हम एक और डिफेक्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है उसकी स्टडी करेंगे, यानी कि आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Astigmatism. Astigmatism ये एब्रिएशन क्या होता है, ये लेंस का डिफेक्ट है, किस वजह से होता है और how we can remove the astigmatism, इसकी डिटेल स्टडी आज के इस लेक्चर में हम लोग करने वाले हैं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका आज तैयार होने वाला है। पूरे लेक्चर को ध्यान से सुनिए, नोट्स बनाते रहें, धीरे धीरे देखें। चलिए सबसे पहले देखते हैं Astigmatism होता क्या है। देखिए हमारे पास एक सिंगल लेंस है। मैं एक बार ये देखिए, एक अच्छा सा आप डायग्राम बना लीजिए और ये जो है ये इसकी प्रिंसिपल एक्सिस है। इसके दो सेक्शंस प्यारे बच्चों आपको नजर आ रहे होंगे। देखिए जब हम इस तरह से लेंस को लेते हैं तो ये हॉरिजॉन्टल पार्ट होता है और ये वर्टिकल पार्ट होता है। ये जो आप देख रहे हैं ये वर्टिकल पार्ट है, वर्टिकल क्रॉस सेक्शन है। हम और ये जो यहाँ जो आप पार्ट देख रहे हैं इधर, ये ये इसका वर्टिकल, ये हॉरिजॉन्टल क्रॉस सेक्शन है और ये वर्टिकल क्रॉस सेक्शन है। होता क्या है कि जब हम कोई ऑब्जेक्ट इस प्रिंसिपल एक्सिस से काफ़ी डिस्टेंस पर ले लेते हैं, यानी कि दूर ले लेते हैं, जैसे सपोज कीजिए हमने ये पॉइंट ऑब्जेक्ट ले लिया है, ये ऑब्जेक्ट है और यहाँ पर हम स्क्रीन ले रहे हैं, this is the screen. होता क्या है कि जो लेंस होता है, एक सिंगल लेंस है, वो इसकी पॉइंट इमेज नहीं बना पाता है इस ऑब्जेक्ट की, जो कि इस प्रिंसिपल एक्सिस से थोड़ा दूर रखा हुआ है। इसी इनएबिलिटी को हम Astigmatism कहते हैं। क्यों होता है? क्योंकि इसके जो हॉरिजॉन्टल और ये वर्टिकल जो क्रॉस सेक्शंस है लेंस के, इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग अलग होता है ड्यू टू डिफरेंट टाइप की कर, कर्वेचर की वजह से। यानी कि अभी मैं बात जो कर रहा हूं कि Astigmatism होता क्या है, the inability ability of a single lens to form a point image of a point object placed far off the principal axis is called astigmatism. प्यारे बच्चों, अब ये देखिए कैसे होता है। यहां से ये क्रॉस सेक्शन है, ये इसकी इस तरह से इमेज बनती है। ये देखिए, मैं बात इसी की कर लेता हूं, वर्टिकल क्रॉस सेक्शन की बात कर रहे हैं। ये देखिए, और जो ये जो सेंट्रल क्रॉस सेक्शन है, ये देखिए, ये जो आपको यहाँ सेंटर में दिखाई दे रहा है जो कि हॉरिजॉन्टल है, इससे किस तरह की इमेज बनती है। ये देखिए, यहाँ ये देखिए, यहाँ पर जो इमेज बन रही है वो ऐसी बनती है, फिर ये इस तरह की इमेज हो जाती है, फिर ये इस तरह की इमेज हो जाती है, और फिर ये, और फिर इस तरह। ये जो पार्ट होता है जहाँ इमेज बनती है, ये इसको हम कहते हैं प्राइमरी इमेज, या फिर आप इसको टेंजेंशियल इमेज कह सकते हैं। यहाँ पर जो बन रही है इसको हम क्या कहते हैं, प्राइमरी, या फिर इसे हम टेंजेंशियल इमेज कहेंगे। जबकि ये जो यहाँ बन रही है इसे हम सेकेंडरी, सेकेंडरी या फिर सेजिटल, सेजिटल इमेज कहेंगे। और ये देखिए सबसे बेस्ट इमेज जो बन रही है, अगर हम स्क्रीन को यहाँ रखें यानी कि एम एन यहाँ पर, तो आपको बेस्ट इमेज नज़र आ रही है। इसी टाइप का ऑब्जेक्ट इमेज यहाँ बन रही है और इसके इधर भी और इधर भी इमेज प्रॉपर नहीं आ रही है। ये क्यों होता है अब आप समझ गए हैं कि इट इज ड्यू टू, ये देखिए, it is due to different refractive index Index of horizontal, ये हॉरिजॉन्टल क्रॉस सेक्शन है, horizontal and vertical cross section, cross section of lens. The nature of image is as shown. अगर हम स्क्रीन को एम एन पर रखते हैं, यानी कि if the screen is placed is placed at M N, M N पर यहां स्क्रीन हो तो इमेज इस टाइप की बनेगी, यानी कि बेस्ट इमेज बनती है। We get best image called circle of least confusion. अब ये देखिए, जो ये इमेज बन रही है इसे हम प्राइमरी या टेंजेंशियल इमेज कहते हैं, और जो इधर है आउटर सेक्शंस की वजह से जो ये जो इमेज है इसे हम सेजिटल और सेकेंडरी इमेज कहते हैं। इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है उसे हम एस्टिमेटिक डिफरेंस कहते हैं। The distance between tangential and sagittal image is called matic difference. एक और प्यारे बच्चों यहां से देखिए, ये जो इंसिडेंट बीम है जो ऑब्जेक्ट से आ रही है, आप देख रहे हैं, this angle is called oblique different angle कह सकते हैं या ऑब्लिक्विटी कह सकते हैं। इसको हम थीटा ले लेते हैं। हम ये देख रहे हैं कि जितना ये ज़्यादा थीटा होता जा रहा है उतना ही Astigmatism जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। If theta is the angle between the principal axis, principal axis and incident beams, then astigmatism metism is directly proportional to the theta square. और इस थीटा को हम ओब्लिक्विटी भी कहते हैं। इट मीन्स दैट जितना ज़्यादा ये ओब्लिक्विटी होगा astigmatism भी उतना ही होगा, यानी कि greater will be the obliquity, greater more be the astigmatism. तो प्यारे बच्चों, आपने देखा कि astigmatism किस वजह से होता है। It is due to the different refractive index of horizontal and vertical cross section of the lens which is form image. प्यारे बच्चों, रिमूवल ऑफ astigmatism, हम लोग देख लेते हैं कि किन मेथड से, किन तरीकों से हम astigmatism को रिमूव कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं। There are a number of methods by which we can minimize the astigmatism. Some of them, number one, देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आ रही है कि जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल जो क्रॉस सेक्शंस हैं लेंस के, इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग-अलग होता है। और वो किस वजह से होता है वो आप जानते हैं, लेंस मेकर फार्मूला हम पढ़ा था कि वो उनके रेडियस ऑफ कर्वेचर्स पे डिपेंड कर रहे हैं। तो एक ऐसा लेंस तैयार किया जाए जिसका हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, अ, जो क्रॉस सेक्शन है उनकी कर्वेचर अलग-अलग हो, अलग टाइप की हो, ताकि जो astigmatism उसमें ना हो, यानी कि refractive index horizontal cross section का भी उतना ही हो जितना कि वर्टिकल क्रॉस सेक्शन का हो। इस तरह का अगर हम लेंस कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं, बना लेते हैं, उस लेंस को हम टोरिक लेंस कहते हैं। यानी कि पहला यही है, by using a lens having different, different curvatures of horizontal and vertical cross section by using a lens having different curvatures of horizontal and vertical cross section, horizontal and vertical cross section, so that they have same refractive index. Such lens अगर हम बना लेते हैं, इस सूटेबल लेंस को हम क्या कहेंगे? Toric lens. Such lens is called toric lens. प्यारे बच्चों, एक तो ये है। दूसरी देखिए, अगर हम एक कॉम्बिनेशन ले लेते हैं, एक कॉन्वेक्स लेंस और एक कॉन्केव लेंस, और इन दोनों को एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में रख देते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि जो astigmatism produced by the convex lens is of opposite nature than the astigmatism produced by the concave lens. दोनों अपोजिट है टाइप के होते हैं। नतीजा क्या होगा कि अगर हम एक सूटेबल, अ, कॉम्बिनेशन लें, जो कि संभव है, पॉसिबल है, तो ताकि astigmatism produced by the convex lens is cancelled by the astigmatism produced by the concave lens. So such combinations can be used, uh, which is free from the astigmatism. यानी कि दूसरा तरीका यही है, by using a suitable combination the astigmatism metism produced by convex lens is cancelled by astigmatism produced by the concave lens, because the astigmatism produced by the con-, convex lens is opposite to that of, uh, the astigmatism produced by the concave lens. So this suitable combination can be used to eliminate the astigmatism. एक और तरीका भी प्यारे बच्चों होता है, using two plano convex lens. दो प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस इस तरह से हम ले सकते हैं, जैसे एक प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस हमारे पास ये है और दूसरा प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस ये है, जिनकी सूटेबल और इन्हें एक फाइनाइट डिस्टेंस पर हम रख दें। तो इस तरह की जो कॉम्बिनेशन होती है by using plano convex lenses of suitable, suitable हम बार बार कह रहे हैं इनको astigmatism और के हिसाब से ही इनकी जो आप देख रहे हैं फोकल लेंथ को हमें लेना होता है, of suitable focal length placed at finite, finite distance. तो प्यारे बच्चों, कई मेथड्स आपने देखे हैं कि by taking the lens of different curvatures of horizontal and vertical cross sections of the lens, उससे हम इसको रिमूव कर सकते हैं, और by taking a suitable combinations of the convex and concave lens उससे भी, और by taking the two plano convex lens which are placed at certain finite distance and having a suitable focal length. So these are the different parts by which we can remove the astigmatism. Dear students, आज का इस लेक्चर में हमने astigmatism के बारे में डिटेल स्टडी की। आज हमने देखा what is astigmatism and why the astigmatism comes, और थर्ड हमने what are the different methods by which we can remove the astigmatism. और नेक्स्ट और लेंस के जो डिफेक्ट हैं जो आपके सिलेबस में हैं हम उनकी स्टडी करेंगे, कर्वेचर ऑफ फील्ड और डिस्टॉर्शन। आने वाले वीडियोज में, लेक्चर्स में हम आपको समझाने वाले हैं, पढ़ाने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों, आप अपने इस चैनल से जुड़े रहे बाय सब्सक्राइबिंग, लाइक। कई बच्चे पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं, लाइक तक नहीं दबाते, यानी कि कुछ एक्टिविटी आपकी साइड से भी होनी चाहिए। आप इसे ज़रूर अपने अपने साथियों में शेयर करें, लाइक करें। इससे क्या होता है कि हमें पता चलता है कि कितने स्टूडेंट्स इसको देख रहे हैं। जितने ज़्यादा स्टूडेंट्स होते हैं, देखते हैं, तो उसमें और कुछ सजेशंस भी आपकी तरफ से फिर ज़्यादा आते हैं, तो हमें आपके लिए लेक्चर बनाने में काफ़ी हेल्प और एनर्जी मिलती है। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपको क्या करना है, वो कर लीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट एक और लेक्चर के साथ जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और तब तक उन सभी स्टूडेंट्स ने जिसने जो कुछ भी नया किया है, चाहे इस पूरे लेक्चर को देखा है या सब्सक्राइब या लाइक किया है या फिर शेयर किया है, मैं उन सभी स्टूडेंट्स का यहाँ से thanks कहता हूँ। धन्यवाद।